हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DElEd education में। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं DElEd fourth sem के बच्चों के एग्जाम्स स्टार्ट होने वाले हैं। तो दोस्तों मैं आज आप सबके लिए DElEd fourth sem विज्ञान के साठ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेके आया हूं। अगर आप इन सारे क्वेश्चंस को एक बार देख लेते हो तो आपके साइंस के एग्जाम में एमसीक्यू के पाँच मार्क्स बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील होता है? इसका सही आंसर है option number A, vitamin A, D, E और के, ये चारों विटामिन आपके फैट में सॉल्यूबल होते हैं, जबकि विटामिन बी और सी वाटर सॉल्यूबल विटामिन होते हैं, यानी ये दोनों विटामिन पानी में सॉल्यूबल होते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग की पहचान क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मसूड़ों से रक्तस्राव होना ही स्कर्वी रोग की पहचान होती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मैरिस्मस तथा क्वाशरकोर रोग किसकी कमी से होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रोटीन। दोस्तों ये दोनों रोग प्रोटीन की कमी से होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, रक्तदाब यानी ब्लड प्रेशर किससे मापा जाता है? इसका सही आंसर है option number D, sphygmomanometer. Question number five है, किस रक्त समूह यानी ब्लड ग्रुप को सर्वदाता कहते हैं? इसका सही आंसर है option number D, blood group O को ही सर्वदाता कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस ब्लड ग्रुप को सर्वग्राही कहते हैं? इसका सही आंसर है option number A, A B को सर्वग्राही कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कौन सा पिरामिड सदैव सीधा होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऊर्जा का। दोस्तों एनर्जी का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है। क्वेश्चन नंबर एट है, पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सदैव एवं दिशात्मक। क्वेश्चन नंबर नाइन है, विद्युत अचालक होता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्लास्टिक में। क्वेश्चन नंबर टेन है, रुधिर का पी एच लेवल क्या होता है? इसका सही आंसर है option number B, seven point four. Question number eleven है, रुधिर का थक्का बनाने में कौन मदद करता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रुधिर प्लेटलेट्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, एड्स का विषाणु इनमें से कौन सा है? इसका सही आंसर है option number A, H I V. Question number thirteen है, विषाणु जनित रोग कौन कौन से होते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एड्स। दोस्तों इन सभी में से विषाणु जनित रोग सिर्फ एड्स है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, रुधिर के भाग निम्नलिखित में से कौन से हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्लाज्मा और रुधिराणु, ये दोनों आपके रुधिर के भाग होते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ऑक्सीजन का वाहक निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका सही आंसर है option number A, haemoglobin. Question number sixteen है, निम्नलिखित में से पोटेशियम का संकेत कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, के। दोस्तों के से ही पोटेशियम को डिनोट करते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, कॉपर का अयस्क कौन सा है? इसका सही आंसर है option number D, cuprite, copper glance और कॉपर पाइराइट, ये तीनों ही आपके कॉपर के अयस्क होते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है, ओजोन परत के क्षरण से निम्नलिखित में से क्या होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। त्वचा कैंसर, मोतियाबिंद और उत्तर परिवर्तन, ये सभी आपके ओजोन परत के क्षरण से होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, पैराबैंगनी किरणों को कौन रोकती है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ओजोन परत। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, हेमेटाइट किसका अयस्क है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लोहा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, किन किन धातुओं के ऑक्साइड उभयधर्मी होते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सभी। यानी कि दोस्तों एल्यूमिनियम, जिंक और लेड, इन सभी के ऑक्साइड उभयधर्मी होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, विद्युत धारा मापने का यंत्र कौन सा है? इसका सही आंसर है option number B, ammeter. Question number twenty three है, विभवांतर मापने का यंत्र कौन सा है? इसका सही आंसर है option number A, volt meter. अगला क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा का प्रमुख कारण कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वायु प्रदूषण। दोस्तों वायु प्रदूषण से ही आपकी एसिड रेन होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, एसिड रेन में उपस्थित एसिड कौन कौन से होते हैं? इसका सही आंसर है option number A, nitric acid और sulphuric acid. Question number twenty six है, भोपाल गैस त्रासदी का कारण कौन सी गैस है? इसका सही आंसर है option number B, methyl isocyanate. Question number twenty seven है, ताजमहल के दिन प्रतिदिन भद्दा होने का कारण क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अम्ल वर्षा यानी acid rain. Question number twenty eight है, ग्रीन हाउस गैस निम्नलिखित में से कौन कौन सी है? इसका सही आंसर है option number A, methane, carbon dioxide और नाइट्रस ऑक्साइड, ये तीनों आपकी ग्रीन हाउस गैस होती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वायु प्रदूषण। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, ग्लोबल वार्मिंग का अर्थ निम्नलिखित में से क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पृथ्वी का गर्म होना। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उत्तरी ध्रुव की बर्फ पिघल जाती है और दक्षिणी ध्रुव की बर्फ का पिघलना, ये दोनों आपके ग्लोबल वार्मिंग के कारण है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, ओजोन परत को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जीवन रक्षक परत। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, ओजोन परत के क्षय का कारण क्या है? इसका सही आंसर है option number A, chlorofluorocarbon. Question number thirty four है, निम्नलिखित में से प्राथमिक उपभोक्ता कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, खरगोश।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। क्वेश्चन नंबर इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शाकाहारी। दोस्तों प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा शाकाहारी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्पादक कौन कौन से होते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हरे पेड़ पौधे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कंज्यूमर हमेशा हरे पेड़ पौधे होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, द्वितीयक उपभोक्ता कौन से हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मेंढक। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊतक यानी टिश्यू। क्वेश्चन नंबर थर्टी nine है, विद्युत धारा का मात्रक निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एम्पियर। दोस्तों विद्युत धारा हमेशा एम्पियर में नापी जाती है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोधक यानी रेजिस्टेंस का मात्रक निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका सही आंसर है option number B, ohm. Question number forty one है, ऊर्जा का मात्रक निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका सही आंसर है option number C, joule. Question number forty two है, कार्य का सही सूत्र क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कार्य is equal to बल गुणा विस्थापन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, एकांक आवेश बटा समय, यह किसका सूत्र है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, विद्युत धारा का। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, ऊर्जा का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सूर्य। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है? इसका सही आंसर है option number B, vitamin B और विटामिन सी। दोस्तों ये दोनों विटामिन जल में घुलनशील होते हैं, जबकि विटामिन ए, डी, ई और के ये चारों विटामिन आपके फैट यानी वसा में घुलनशील होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, कांच की छड़ को रेशम से रगड़ने पर छड़ में आवेश आ जाता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, धन आवेश। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, आवर्त सारणी में किसी समूह में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उसमें धात्विकता बढ़ जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, रुधिर का थक्का बनाने वाली रुधिर कणिका का नाम क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्लेटलेट्स। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके बी टी सी के वर्ष दो हज़ार सोलह और सत्रह के पेपर में भी पूछे गए थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, प्राकृतिक चयनवाद प्रतिपादित किसने किया? इसका सही आंसर है option number A, Charles Darwin ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि सांद्रण विधि नहीं है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, निस्तापन विधि। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, वातावरण और जीवधारियों के पारस्परिक संबंधों से क्या बनता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि इकोसिस्टम।
क्वेश्चन नंबर तिरेपन है, शुष्क सेल में किस पदार्थ की छड़ एनोड का कार्य करती है? इसका सही आंसर है option number A carbon. Question number fifty four है, एलिसा परीक्षण क्या है? इसका सही आंसर है option number C AIDS. Question number fifty five है, गैलेना किस धातु का अयस्क यानी ओर होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी लेड। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दिष्ट धारा का प्रयोग किसमें करते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए पंखे में। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, पौधों एवं जंतुओं के बीच की कड़ी कौन सी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यूग्लीना। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप सही से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, चुंबकीय पदार्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए लोहा। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ पे होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में। क्वेश्चन नंबर साठ है, विद्युत बल्ब में तंतु यानी फिलामेंट किस धातु का बना होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए टंगस्टन धातु का। दोस्तों आपके ये क्वेश्चन बी टी सी वर्ष दो हज़ार अठारह के पेपर में भी पूछे गए थे, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं। आप इन सारे क्वेश्चन को एक बार देख के अगर एग्जाम देने जाएंगे तो आपके साइंस में पाँच मार्क्स एम सी क्यू के आराम से पक्के हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे अभी अभी आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि शिक्षा विभाग से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी आपको इस चैनल पे दी जाती है। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।